जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों, आज सुबह मैं एक ऐसा आर्टिकल के हेडलाइन को देखा जिसे सुन के आप लोग भी चौंक जाएंगे। दोस्तों, इस आर्टिकल के हेडलाइन में लिखा हुआ था कि क्या सच में 50 साल पुराना एक Russian made surface to air missile ने Israel का सबसे उन्नत F-35 fighter aircraft को मार गिराया था। दोस्तों, इन खबरों को सबसे ज्यादा प्रमुखता मिला था प्रो Russian मीडिया हाउस में, जहां पे दावा किया गया कि Israel का एक F-35 एयरक्राफ्ट को सीरिया के ऊपर 2017 में s-200 मिसाइलों के द्वारा मार गिराया गया था। जबकि इस दावे को पुख्ता करने के लिए Israel के न्यूज एजेंसीज का भी हवाला दिया गया, जहां पे बताया गया था कि Israel का एक F-35 fighter aircraft bird hit की वजह से डैमेज हो गया था और उसे ग्राउंडेड करना पड़ा। जबकि इजरायली डिफेंस फोर्सेज के एक ट्वीट का हवाला देते हुए भी इन मीडिया आउटलेट में बताया जा रहा है कि असल में वो बर्ड हिट नहीं था, बल्कि सीरियन फोर्सेस द्वारा दागा गया s-200 Missile का हिट था। दोस्तों, 2017 में जब ये कंट्रोवर्सी चल रहा था, उसी समय इजरायली डिफेंस फोर्सेस के तरफ से भी ये ट्वीट किया गया था, जहां पे उनका कहना था कि लेबनान के ऊपर एक रूटीन फ्लाई के समय सीरिया के तरफ से एक इजरायली एयरफोर्स के ऊपर एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल दागा गया, जिससे कोई हिट तो नहीं हुआ, पर Israel के तरफ से इसका जवाब देने के लिए सीरिया के अंदर स्थित उन मिसाइल बैटरियों को भी टारगेट किया गया। दोस्तों, इस खबर को Israel के मीडिया में भी काफी ज्यादा तरजीह दिया गया था और अक्टूबर 16, 2017 के हैरेट्स के रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली एयरफोर्स के तरफ से सीरिया के दमस्कस के नजदीक मिसाइल बैटरियों के ऊपर हमला किया गया, जिससे लगभग दो घंटे तक आग निकलता रहा। इन घटनाओं को इजरायली रिकॉनेसन एयरक्राफ्ट द्वारा भी ऑब्जर्व किया जा रहा था, जबकि इजरायली मीडिया का ये भी दावा है कि इसमें Israel का कोई भी नुकसान नहीं हुआ। और दोस्तों, इस घटना के पीछे और एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि जिस दिन रशिया के डिफेंस मिनिस्टर Israel के दौरे पे थे और उनका Israeli prime minister Benjamin Netanyahu और उस समय के डिफेंस मिनिस्टर के साथ एक मीटिंग होना था, उसी दिन Israel और सीरिया के बीच में एक घटना हुआ। दोस्तों, इस घटना को लेकर कंफ्यूजन तब सामने आया जब इसी दिन का ही घटने को Russian एजेंसीज द्वारा, खास करके साउदर्न फ्रंट नामक एक मैगजीन द्वारा लिखते हुए बताया गया था कि सीरियन सोर्सेस के मुताबिक एक s-200 Missile के द्वारा Israel के F-35 को मार गिराया गया है। दोस्तों, दो अलग अलग न्यूज एजेंसी के तरफ से एक ही घटना को लेकर जब दो तरीके का अलग अलग रिपोर्टिंग किया गया तो सबसे ज्यादा कंफ्यूजन इन रिपोर्टों को पढ़ने वाले लोगों के अंदर हुआ। दोस्तों, अब चलिए थोड़ा जानने का कोशिश करते हैं कि क्या सच में s-200 मिसाइलों के पास ऐसा क्षमता है कि वो F-35 जैसे एयरक्राफ्टों को मार गिरा सकता है। दोस्तों, हाल ही के दिनों के घटनाओं के ऊपर नजर रखे तो ये कहना सही होगा कि s-200 मिसाइलों के पास इतना क्षमता नहीं है कि वो F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को मार गिरा पाए। Israel के F-35 द्वारा जिस तरीके से ईरान के अंदर स्ट्राइक किया गया था, उस समय ईरान के अंदर s-300 Missile बैटरी भी प्रेजेंट था। s-200 से s-300 ज्यादा अत्याधुनिक और ज्यादा एडवांस तरीन होने के बावजूद s-300 के पास इतना क्षमता नहीं था कि वो F-35 एयरक्राफ्टों को डिटेक्ट कर पाए। तो इससे एटलीस्ट ये कंक्लूजन तो सही है कि s-200 मिसाइलों के पास इतना क्षमता नहीं है कि वो F-35 को मार गिरा पाए। इवन अगर अमेरिकी रिपोर्टों को देखें तो वहां पे भी बहुत बार दर्शाया गया है कि F-35 को ऑर्डिनरी एयर डिफेंस के द्वारा डिटेक्ट करना लगभग नामुमकिन है, पर S-400 F-35 के लिए एक खतरा बन सकता है।
S-400 F-35 के लिए खतरा है इस बात को तब और दम मिला जब Turkey द्वारा S-400 खरीदने के बाद उसे F-35 प्रोजेक्ट से बाहर निकाला गया। इन घटनाओं को एक एक करके जोड़ने से आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को S-200 द्वारा मार गिराना लगभग नामुमकिन है, जबकि S-200 को तो आज से करीबन 50 साल पहले सेकेंड जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को ही काउंटर करने के लिए डिजाइन किया गया था। तो फिर क्या रीजन है जो रशिया की तरफ से इतना बड़ा दावा किया गया और Russian मीडिया की तरफ से ऐसा कौन कौन सा सोर्सेस के द्वारा इस बात को साबित करने का कोशिश किया गया कि S-200 इसे मार गिरा सकता है। दोस्तों, रशिया की तरफ से उस समय इस बात का दावा इसीलिए किया गया था क्योंकि F-35 को तब एक दुनिया का सबसे एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट का दर्जा दिया जा रहा था और 2017 का वो दौर एक ऐसा समय था जब रशिया S-400 Missile डिफेंस सिस्टमों को पूरा दुनिया के देशों के अंदर बेचने के लिए प्रयास कर रहा था। इसी दरमियान अगर रशिया की तरफ से अपने पुराना एयर डिफेंस सिस्टमों को ही एक बेहतरीन एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल के हिसाब से दुनिया के सामने दिखाया जाना संभव होगा तो इससे रशिया को S-400 को लेके काफी ज्यादा पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा। और उस समय तक F-35 द्वारा कभी भी किसी एयर डिफेंस सिस्टम को डॉस करके किसी भी देश के ऊपर हमला नहीं किया गया था, तो तब अमेरिका भी इस बात को लेके कोई सबूत नहीं दिखा सकता था कि इन मिसाइलों के पास F-35 को मार गिराने का कोई क्षमता नहीं है। इवन जब Israel के तरफ से ही दो अलग अलग किस्म का रिपोर्ट को सामने लाया गया था तो Russian मीडिया के हाथ में एक ऐसा कड़ी मिला कि दोनों को जोड़ के ये बताया जा सके कि S-200 ने F-35 को मार गिराया था। और दोस्तों, इनमें से एक रिपोर्ट में जहां पे बताया गया था कि सीरिया के तरफ से एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइलों को दागा गया, वहीं पे दूसरे रिपोर्ट में ये दिखाया गया था कि एक बर्ड हिट के वजह से F-35 ग्राउंडेड है। और रशिया ने इसी चीज का फायदा उठा के ये दर्शाने का कोशिश किया कि S-200 ने ही F-35 को हिट किया था, ना कि किसी बर्ड हिट के वजह से ये एयरक्राफ्ट ग्राउंडेड है। दोस्तों, असल घटना क्या है इसके बारे में तो अभी तक कोई क्लियरेंस इसीलिए भी नहीं है क्योंकि रशिया कभी नहीं बताएगा कि F-35 को S-200 ने हिट नहीं किया और Israel भी कभी ये नहीं बताएगा कि S-200 के पास इतना क्षमता है कि वो F-35 को हिट कर पाए। पर इन दोनों घटनाओं को अगर छोड़ दे और बाकी घटनाओं को अगर कैलकुलेट करे तो आपको पता चलेगा कि ये महज एक खबर बन सकता है और बिना किसी पुख्ता सबूत के इसके ऊपर भरोसा करना लगभग किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।